आज है दिल्ली विश्वविद्यालय छात्र संघ के परिणामों का दिन और देखिए तीन साल बाद DUSU के चुनाव हो रहे हैं। ऐसे में जो तमाम यहाँ रुक जा रुक जा शो करने दे। तीन साल बाद DUSU के चुनाव हो रहे हैं और ऐसे में आज है परिणाम का दिन। मुख्य मुकाबला A B V P और एन एस यू आई में है और इस वजह से स्टूडेंट्स में खासा उत्साह देखा जा रहा है। देखिए किस तरीके से अभी से ढोल नगाड़े जो है वो बजने शुरू हो गए हैं। अभी तो शुरुआत हुई है, अभी तो शुरुआत हुई है, अभी से आप ढोल नगाड़े, ओवर कॉन्फिडेंस तो नहीं है ये?
और कॉन्फिडेंस नहीं है। हमारे जो साथी हैं जो हमें कल से मैसेज कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, कल हम जो कॉलेजों में गए हैं उन लोगों ने जो हमें जवाब दिए हैं, बाहर वोटर्स ने जो आके हमें बोला है कि भाई आप लोगों के भाई जीतेंगे, हम उसी की खुशी मना रहे हैं। इतने बड़े समर्थन के साथ ही हम बहुत खुश हैं। बाकी तो अब रिजल्ट आ ही जाएगा।
लेकिन अगर कॉलेजेस का परिणाम देखें तो जो बहुमत है वो A B V P के पक्ष में गया है। ऐसे में A B V P जो है ये दावा कर रहा है कि देखिए कॉलेजेस में बहुमत A B V P के पक्ष में गया तो चारों सीटों पर भी काबिज वही होंगे।
चारों सीटों पे काबिज होना ये कोई ज़रूरी नहीं है। बहुत बार ऐसा हुआ है कि जो कॉलेजेस में रिजल्ट आए हैं और जो DUSU में रिजल्ट आए हैं वो बहुत अलग रहे हैं। इस बार जो हम लोगों ने मुद्दे उठाए हैं, जो एन एस यू आई के मुद्दे रहे हैं, वो बहुत अच्छे रहे हैं। बच्चों ने बहुत उन्हें अपना माना है, अपनाया है। इस वजह से इसी बात पे हम विश्वास के साथ।
अच्छा, DUSU के मुद्दे या राष्ट्रीय मुद्दे क्या हावी रहते हैं?
DUSU के मुद्दे रहते हैं। एक तरफा जीत है भाई की, एक तरफा माहौल है, कोई धोखाधड़ी है, कोई वो नहीं है, ईमानदारी की जीत है।
ऐसा क्यों?
ऐसा लग रहा है अरे कुछ ना कुछ हरकत कर रहे हैं, लग रहे हैं ए बी वी पी वाले, कभी गाड़ी पीट रहे, कभी कुछ कर रहे, कभी क्या कर रहे हैं। ऐसे इलेक्शन लड़ा जाता है, ईमानदारी की जीत होगी।
अपनी हार से कहीं ना कहीं जो गाड़ियाँ टूट रही हैं, बच्चे आ रहे हैं बाहर से, आउटसाइडर बुलाए जा रहे हैं, तो ये लग रहा है कि कहीं ना कहीं ए बी वी पी अपनी हार से बौखलाई हुई है। और एन एस यू आई से जो अभी दिया उन्होंने बहुत ग्राउंड और बच्चों से रिलेटेड मुद्दे उठाए थे, कहीं ना कहीं बच्चों में जाके उन्होंने एनालाइज किया है, वो यहाँ पे रहे हैं, बच्चों के पास जो गए हैं उनको ये पता लगाया कि पीजीज़ में, हॉस्टल्स में, जो गवर्नमेंट हॉस्टल है उनमें क्या क्या दिक्कत है। एक बार अभी दैया ने बताया था कि मैं यहाँ से वहाँ तक गर्ल्स हॉस्टल का पूरे नॉर्थ कैंपस का मैंने चक्कर लगाया, रात को कोई भी सी C T V camera provide नहीं था, कोई भी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं थी। तो ह्यूमन से रिलेटेड, वुमेन से रिलेटेड उन्होंने बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी से रिलेटेड उन्होंने मुद्दे उठाए थे। और जो प्राइवेट हॉस्टल और पीजीज पे बारह परसेंट टैक्स लगाया गया है, जी एस टी ऊपर से एक्सीड लगाया गया है, तो वो।
ये मुद्दे होने चाहिए दिल्ली विश्वविद्यालय के। हालांकि यहाँ आपको बताऊं कि इस बार भी राष्ट्रीय मुद्दे जो हैं वो ही पूरी तरह से चुनाव में छाए रहे। जिस तरीके से नारी शक्ति वंदन अधिनियम को राज्यसभा और लोकसभा में पारित किया गया, उसी की तर्ज पर इस बार दिल्ली विश्वविद्यालय में महिलाओं के मुद्दों को ज्यादा तरजीह दी गई। एन एस यू आई हो या A B V P, दोनों ने ही महिला सुरक्षा को एक बड़ा मुद्दा बनाया। लेकिन अगर दिल्ली विश्वविद्यालय की बात की जाए तो तीन साल बाद यहाँ चुनाव हो रहे हैं। अभी से आप देख सकते हैं कि छात्रों में कितना जोश और खरोश है। मुख्य मुकाबला एक बार फिर A B V P और एन एस यू आई में है और ये भी कहा जाता है कि राष्ट्रीय राजनीति की एक झलक दिल्ली यूनिवर्सिटी के चुनावों में देखने को मिल जाती है। कैमरामैन अभय के साथ दिव्या अग्रवाल, दिल्ली, news twenty four.
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.